आज एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में बात करेंगे, ठीक है। रिसेंटली बीबीसी ने एक न्यूज़ पब्लिश की है जिसमें एक नया पेंडेमिक पोटेंशियल China के अंदर ऑकर हो रहा है, ठीक है। तो कंप्लीट वीडियो को अंडरस्टैंड करेंगे। तो before going to understand the complete video please subscribe the channel, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो click on the like button, ठीक है। चलिए let's start करते हैं। हुआ क्या है कि बीबीसी ने एक नया एक पेंडेमिक जो होने वाला है उसके लिए एक चेतावनी दी है China को कि आप इसको अपने अंदर ही रोक लीजिए, अदरवाइज़ अगर ये वर्ल्ड वाइड स्प्रेड होता है तो काफ़ी बड़ा एक ख़तरा उत्पन्न हो सकता है कंप्लीट वर्ल्ड के लिए, ठीक है। तो आखिर इस वायरस, ये वायरस क्या है, इस वायरस के बारे में कंप्लीट जानकारी लेंगे। तो चलिए लेट्स समझते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं थ्रेट क्या है कि एक नया स्ट्रेन h1n1 जो swine flu virus था उसी का एक नया develop फॉर्म इस वायरस के रूप में ऑकर हो रहा है, ठीक है, जो पिग फार्म से China के अंदर। आप सभी जानते हैं कि China जो पिग के कंजम्पशन के लिए काफ़ी बड़ी मार्केट है। यहाँ पे जो पिग का मीट होता है वो बहुत हाईली लेवल पे लोगों के द्वारा खाया जाता है, और different types of meat, you know the वहाँ पे किस तरीके से मीट्स का प्रोडक्शन होता है। और जो मीट होता है पिग का उसको पॉर्क कहा जाता है। तो it is important to know what is the name of the pig meat, तो इसे पॉर्क पॉर्क कहा जाता है। और क्या है, रिसेंटली वहाँ पे पता चला है कि जो पिग फार्म्स हैं उसके अंदर जो लोग हैं हाईली कंटेमिनेशन के कारण एक नया वायरस जिसका नाम है जी फोर वो वहाँ पे देखा गया है, ठीक है। और जो China की जो सोर्स है उसके तरीके से ये पता चला है कि ये जो वायरस है इसके अगर कुछ सिम्टम्स देखेंगे तो जो ये वायरस फैल रहा है इसमें कुछ कफ, मतलब कफ की बीमारी, खांसी हो गया, आपको बुखार हो गया, कोल्ड हो गया और बॉडी पेन हो सकता है, इस तरीके के सिम्टम्स हैं वो आ रहे हैं, ठीक है। अभी ये वायरस जूनोटिक डिसीज़ टाइप का लग रहा है जो जानवरों से इंसानों में फैल रहा है। अभी इसमें कोई एक अच्छी खबर ये है कि ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन देखने को नहीं मिला है। और, और अगर हम समझने की कोशिश करें कि इसके अंदर कंप्लीट स्टडी क्या है, तो China के अंदर ये वायरस ऑलरेडी 10% लोगों के अंदर फैल चुका है, ठीक है, 10% लोगों के अंदर फैल चुका है। तो जो वहाँ की scientist एजेंसी है उन्होंने China को कहा है कि आप इस वायरस के ऊपर जल्दी से जल्दी कंट्रोल करिए, अदरवाइज़ एक अनदर पेंडेमिक सिचुएशन ऑकर हो सकती है, स्टैंड अप हो सकती है। तो अगर आपको अवेयर होगा कि 2009 में एक काफ़ी बड़ा swine flu virus, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं swine flu influenza virus. Influenza virus वो होते हैं जो स्वाइन मतलब जो पिग से ऑकर होते हैं, उसका नाम था h1n1 virus, जिसके कारण काफ़ी ज़्यादा लोगों की डेथ हो गई थी और काफ़ी लंबा ये कैटेस्ट्रॉफी फैल गई थी। उस समय कहा गया था कि 11 से 21% जो ग्लोबल पॉपुलेशन है, याद रखना ग्लोबल पॉपुलेशन अबाउट 6.8 बिलियन और जिसको अराउंड लिया 700 मिलियन टू 1.4 बिलियन पीपल क्या हो गए थे, इससे, इस बीमारी से इस बीमारी के कंटेमिनेशन में आ गए थे, ठीक है। और absolute terms than the Spanish flu pandemic, ठीक है, इसको उस समय बात की गई थी स्पेनिश फ्लू, ठीक है, एक स्पेनिश फ्लू इसको नाम दे दिया गया था। और अगर एक्चुअल फैटेलिटीज़ की, सो सॉरी, जो फैटेलिटीज़ थी उस समय बात की जाए तो कहा जा रहा था कि 12,000 से 18,000 लोगों की डेथ हो चुकी है। लेकिन 2012 में जब स्टडी हुई, ठीक है, जो यूएसए का सीडीसी डिपार्टमेंट था उसने जब इसको स्टडी किया, उसने बताया कि यहाँ पे more than two lakh eighty four thousand possible fatalities world wide हो गई है विथ रेंज। लेकिन उन्होंने रेंजिंग बताई थी अप्रॉक्सीमेटली कि वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से फाइव लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड इतनी पॉसिबल फैटेलिटीज़ ऑलरेडी हो चुकी हैं। तो ये उस समय का क्राइटेरिया था। तो आप समझ सकते हैं कि स्वाइन फ्लू जो एक ये जो रिसेंट स्वाइन फ्लू है ये ऑल्सो उसी का एक develop फॉर्म है, उसी का एक पार्ट्स है। तो अगर ये बीमारी आगे चल के ऑकर होती है तो it will really a very big cause for the world, ठीक है। तो ये पूरे वर्ल्ड के लिए काफ़ी बड़ा एक कारण बन सकता है कॉज का। तो हमको ये बीमारी को समझना चाहिए और China जो हो सके तो इसको जल्दी से जल्दी वहीं पे फिनिश कर ले ताकि ये आगे ना फैले। तो बट अभी रिसेंटली China ने तो बोला कि वहाँ पे किसी भी प्रकार की कोई कैजुअल्टीज़ नहीं हुई है, सॉरी फॉर इंटरप्शन, ठीक है, किसी भी प्रकार की कोई कैजुअल्टी नहीं है। बट जो सोर्स बता रहे हैं वो बताया कि टेन परसेंट लोगों में ये वायरस ऑलरेडी स्प्रेड हो चुका है, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि चाइनीज़ गवर्नमेंट इसका क्या इलाज करती है और वहाँ पे क्या न्यूज़ आती है। बट कहा जा रहा है कि lakhs of people suffering from this virus, ऐसा China ने बोल, मतलब China का क्लेम तो है कि वहाँ पे ज़्यादा लोगों की नहीं है, लेकिन अगर आप टेन परसेंट की पॉपुलेशन को वहाँ पे अंडरस्टैंड करते हैं तो टेन परसेंट पॉपुलेशन मतलब कुछ लैक ऑफ पीपल तो वहाँ पे इससे सफ़र तो कर ही रहे होंगे, तो ठीक है। तो ये इसके पीछे एक कंप्लीट न्यूज़ थी, ठीक है। ये ये वायरस था जिसका नाम था, Scientist ने बोला है कि न्यूयॉर्क टाइम्स में भी ये वायरस मतलब काफ़ी ज़्यादा स्प्रेड हुआ था, उन्होंने वहाँ पे भी उनके Scientist ने बोला है कि new strain of swine flu virus is spreading in human in China, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कितनी तेज़ी से ये न्यूज़ फैल रही है कि एक नया वायरस अगेन China में हो रहा है। अभी वैसे भी China की देन हमारे पास covid nineteen है, एक नया वायरस वो हमको ऑलरेडी दे रहा है दे रहा है अब, तो अंडरस्टैंड करना काफ़ी ज़रूरी है। और ये swine flu virus जो ऑलरेडी हमारे पास है, ठीक है, उसी का एक develop फॉर्म है। लेकिन आप सभी को ये बहुत इंपॉर्टेंट मैं बता दूं कि जो वायरस ऑलरेडी हम फेस कर चुके हैं ये वो वायरस नहीं है, मतलब जो हमने उसकी वैक्सीन develop की थी वो वैक्सीन इस वायरस के लिए नहीं हेल्पफुल होगी, ठीक है। यहाँ पढ़ सकते हैं कि new study warns that the strain of H one N one common on Chinese pig farm since two thousand sixteen should be urgently control to avoid another pandemic, ठीक है। ये जो फार्म है ये दो हज़ार सोलह से अगर आप देखोगे ना तो वहाँ पे अर्जेंटली इनको सजेस्ट किया जा चुका है कि दो हज़ार सोलह से इनको बता रहे हैं कि वहाँ के जो पिग फार्म्स है वो काफ़ी ज़्यादा कंटेमिनेटेड हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा मतलब एक चांसेस है कि नया वायरस वहाँ से और आ सके। तो उनको बोला गया कि अनदर पेंडेमिक सिचुएशन खड़ी ना हो तो आप एक क्या करिए, फिर से इसके ऊपर इलाज करिए और इसका कुछ नया फॉर्मूला निकालिए, ठीक है। अब ये जो डिस्कवरी थी, हुआ क्या था 2009 में जब ये इन्फ्लुएंजा आया था, उसके बाद यूएसए की टीम, यूएसए के साइंटिस्ट टीम थी और जो China की साइंटिस्ट टीम थी, उन्होंने सात साल की स्टडी की 2011 से 2018 तक, और इसको स्टडी किया गया था China के टेन प्रोविंसेस में, जहाँ पे 29,000 जो नस्ल थी, किसकी, पिग्स की, उन वहाँ जो पिग्स की नस्ल थी अलग अलग स्लॉटरिंग हाउसेस में जाके उनको देखा गया और उनके कुछ लंग टिश्यूज़ को कलेक्ट किए गए, जिनसे ये पाया गया कि इन टिश्यूज़ से रेस्पिरेट सॉरी रेस्पिरेटरी डिसीज़ होने की संभावना है। That number there is a possibility to to spread of the respiratory disease, ठीक है। तो ये बात की गई थी और इसके जरिए क्या किया गया था, इस सर्वेलेंस से रिसर्चर ने 179 swine flu virus को उनके सैंपल्स को कलेक्ट किया था, जिसकी मेजॉरिटी थी which belong to a newly identified G four strain. तो ये जो जी फोर स्ट्रेन वायरस जो हम देख रहे हैं, ये इन्हीं 179 swine flu virus का भी एक पार्ट है। ये डिस्कवरी हमको पता चली और आपको समझ में आ गया होगा G4VIRUS हमको कहाँ से मिला है, ठीक है। तो ये 179 जो स्टडी हमको 29,000 नस्ल के ऊपर जो हमने की थी, उसके कारण जो अलग अलग वायरस 179 निकाले थे, उसी में से एक G4VIRUS भी हमको मिला था, ठीक है। तो रिसेंटली ये जो पी एन एस है, पी एन ए एस है, यू एस की एक general proceeding of the nation academic of the science है, ठीक है, उसने इस वायरस का नाम जी फोर दिया गया है। बट होपफुली अभी तो बोला गया है कि कोई ऐसा मतलब इमिनेंट थ्रेट देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो हालांकि हम इसको कह सकते हैं ये अभी तक तो फ़िलहाल ठीक है और ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन नहीं देखा गया है। तो China को क्या करना चाहिए, इसके आगे वर्क करना चाहिए कि आखिर ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। कुछ बीबीसी की एक न्यूज़ थी कि उसमें बोला गया था एक न्यू पीपल है could have a little और नो इम्यूनिटी। जो कुछ लोग होते हैं उनके अंदर क्या हो सकता है, एक इम्यूनिटी हो भी सकती है और इम्यूनिटी नहीं भी हो सकती है, ठीक है। तो देखिए it depend on the country's atmosphere, ठीक है, उसके नेचर के ऊपर डिपेंड करता है कि कंट्री और पीपल के ऊपर। क्यों बोला गया ये, क्योंकि ये जो जी फोर है, G four E A H one N one, ये कंप्लीट नेम है, ये जो वायरस है, ठीक है, ये रिप्रोड्यूस करता है in cell lining your lower respiratory tract, ठीक है। इसमें हुआ ये है कि test also show that any immunity human gain from the exposure to seasonal flu does not provide protection sorry protection from G four. मतलब ये है कि जो पहले का आपका सीजनल swine flu था जो 2009 में था, जिसकी आपने वैक्सीन डेवलप कर ली है, अब उस वैक्सीन का आपको कोई भी प्रॉफिट नहीं मिलेगा, मतलब इससे आपको कोई भी ज़्यादा लाभ नहीं मिलेगा, वो वैक्सीन जी फोर के लिए वर्क नहीं करेगी, ठीक है। तो ये कहा गया है। इसीलिए Scientist ने बोला है कि जो पिग्स हैं मस्ट बी क्लोजली कंट्रोल, की जो China में जो पिग्स फार्म है उनको बहुत ही क्लोजली कंट्रोल करना चाहिए और जो स्वाइन इंडस्ट्री के जो वर्कर हैं उनको भी मॉनिटर करना चाहिए, उनकी अच्छे तरीके से जांच करनी चाहिए। तो I hope this video will complete give you complete information, ठीक है, आपको समझ में भी आ गया होगा। लास्टली मैं एक थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन खुद अपनी तरफ से देना चाहता हूँ कि जो China को कुछ मेजर्स लेना चाहिए। मेजर्स में हो सकते हैं ये कि सॉरी China को ये करना चाहिए कि जो किल कर देना चाहिए जो इन्फेक्टेड पिग्स हैं। देखिए जो ऑलरेडी इन्फेक्टेड पिग्स हैं उनको अगर China किल कर देता है तो इसका स्प्रेड काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। फिर सेकेंडली जो मतलब जो लोग इन पिग्स को इनका इनकी जो अपब्रिंगिंग कर रहे थे, ठीक है, इनको पाल रहे थे, वो क्या करे चाइनीज़ गवर्नमेंट उनको कुछ कंपनसेशन प्रोवाइड कराए, उनको रिलीफ प्रोवाइड कराए, ताकि वो इनसे जो इनके इनके जाने से उनको इतना ज़्यादा बर्डन ना देखना पड़े। फिर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लास्ट में ख़त्म करते हुए मैं आपको कहना चाहूँगा कि चाइनीज़ गवर्नमेंट को ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी दिखाना चाहिए कंप्लीट वर्ल्ड के लिए, ठीक है। और डब्ल्यू एच ओ को इसके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन, अगर ये डिसीज़ स्प्रेड तेज़ी से होता है तो पहले से ही इसको अवेयर कर दे अगर वो इसके बारे में नहीं समझ पा रहा है, ताकि एक पेंडेमिक अगेन और क्राइ मतलब एक पेंडेमिक अगेन से स्टार्ट ना हो, क्योंकि we we are already suffering from the COVID nineteen और अभी तक हमने इसकी वैक्सीन डेवलप भी नहीं कर पाई है और जी फोर की भी वैक्सीन है वो भी डेवलप नहीं है। आपको पता होना चाहिए इस जी फोर की भी वैक्सीन डेवलप नहीं है। तो इस कंप्लीट वर्ल्ड में अभी तक इतनी हैवी तो हमने सिचुएशन नहीं देखी है। तो टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी जो हम फेस कर रहे हैं ऑलरेडी काफ़ी बिग एक काफ़ी ख़तरनाक ईयर है। तो हम नहीं चाहते हैं कि एक और वायरस इसमें आए जो और ऊपर से हमारे ऊपर बर्डन डाल दे कि हम ऑलरेडी इससे एक covid-19 से तो देख नहीं पा रहे हैं, अपने वर्ल्ड को अच्छे से सुरक्षा नहीं दे पा रहे हैं, अगेन एक नया वायरस आ गया China से तो एक नया प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। तो I hope this video will give you complete understanding. Thank you for watching, have a great day.